कुट्ब मिनार तो आज मैं कुट्ब मिनार में यहां के सारी चीजों को explore करने वाली हूँ यहां पर एक शाही दर्वाजा है आईरन पिलर है कुट्ब मिनार है और एक पुराणी मजजिद है हलो गाईज मैं हूँ शनाज और आप देख रहे हैं एसार के देशी व्लोग तो काईज आपका स्वागत है एक नए व्लोग में आज हम कुट्ब मिनार आये हैं और और यहां पर जो भी चीज़ें हैं उनको explore करने वाले हैं तो गाईज हमने एंट्री कर ली है और आप चलते हैं अंदर मैं आपको दिखाती हूँ यहां पर क्या-क्या चीज़ें है कुट्ब मिनार में तो गाईज यह दूर से नजर आती हुई कुट्ब मिनार सूरज इसके पीछे है इस साइट से यह डार्क नजर आ रही है तो यह इसका कॉरिडर है आप देख सकते हैं यह 24,000 स्क्वेर फीट में बना हुआ है पूरा कॉम्प्लेक्स आप देख सकते हैं बच्चों को मस्ति करते हुए बच्चे भी आए हुए अपने पेरेंट्स के साथ तो चलिए हम कुट्ब मिनार के बिल्कुर करीब चल गे कुट्ब मिनार को देखते हैं उसके अंदर जो कारी गरी हुई है जो पत्थरों नकाशी पत्थरों पर नकाशी की हुई है वो देखते हैं गाइस यहां पर हर दो मिनिट के बाद जहास गुजर रहा है और बिल्कूल कुतो मिनार के उपर से देखिए मैं दिखा दियू आपको गाइस कुति मिनार में आने के लिए आपको टिकेट खरीदना पड़ता है टिकेट 40 रुपे का है और ऑफ लाइन अगर लेते हैं आप 40 रुपे का है और ऑन लाइन अगर बुकिंग कराते हैं तो आपको 35 रुपीज का परचेस करना पड़ेगा यहां पर कैमरा लाना इस कुटम मिनार के हाइड है 337 फीट और इसके अंदर गोलगल सीडियां बनी हुई है इसका एक गेट है जो मैं आपको दिखाऊंगी अभी तो उस गेट से अगर आप उपर चड़ते हैं इसके टॉप फ्लॉर पर जाते हैं तो आपको सीडियों से चड़ने में 30 मिनट से लगते हैं क्योंकि यह सीडियां बड़ी बंद किया हुआ है लेकिन 25-30 साल पहले इस गेट को खोला हुआ था आम पब्लिक के लिए लेकिन एक एकसिडेंट ऐसा हुआ था जिसकी वज़े से इस गेट को आम पब्लिक के लिए बंद कर दिया गया था जब पब्लिक कुटम मिनार की सिडियों पर चड़ रही थी, तो अचानक लाइट चली गई थी, और लाइट जाने की वज़े से अंदहरा हो गया तो रंधेरी की वज़े से भगदर मच गई थी, और उस भगदर की वज़े से ही इतने लोग गिर गए और दब कर मर गए थे, इसकी वज़े से इसको कुटम मिनार को से एक्सिडेंट के बाद बंद कर दिया गया, बंद है तो कोई भी नहीं जा सकता है, यह इसा गेट है, और आप देख सकते हैं, कुटम मिनार पर कुछ अर्भी लिंग्वेज में आयत है लिखी हुई है, इसकी बनावाट नीचे से चोड़ी है और उपर जैसे जैसे इसके हाइट बढ़ती रहती है, वो पथली होती चली जाती है, यह लाल पत्थरों से बनी हुई है, जो पत्थर देखने में काफी अट्रेक्टिव है, आप देख सकते हैं, किस तरह से कारीगरी की हुई है इस पर, घजब की कारीगरी हुई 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 तो गाईज, कुटम मिनार 1199 में में बनना शुरू हुई थी, और 1220 में जाक कंप्लीट हुई थी, इसे कुतुबदीन एबक ने बनवाया था, और इसकी कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट उनके दामा शम्शुदीन ने करी थी, तो गाईज जी इस मिनार को बनने में 21 साल लगे, इस मिनार का दूसरा नाम विक्ट्री टावर भी है, क्योंकि जब दिल्ली क को फते किया था, कुतुबदीन एबक ने, तो अपनी जीत की खुशी में इस टावर को बनवाया था, इसलिए इसको विक्ट्री टावर के नाम से भी जाना जाता है, तो यहां पर एक शाही दर्वाजा है, और दूसरा एक है आईरन पिलर, तो मैं आपको शाही दर्वाजा पर भी घुमाऊंगी और आईरन पिलर भी दिखाऊंगी, तो यह देखे, टौप, खुतुब मिनार का, वाके बहुत खुबसूरती से बनाया हुआ है इन्होंने, और कमाल की बात है, चाही कितनी भी आंधी आये, तूफान आये, जलजले आये, लेकिन इसके उपर किसी भी चीज का कोई असर नहीं होता, एज इस खड़ी होई है, कितने सोई हो साल हो चुके हैं, मगर इस पर कभी कोई आच नहीं आये, दिल्ली में अकसर इतने भूकम आते रहते हैं, अर्थ कुएक आते रहते हैं, लेकिन उसका भी इस पर कोई असर देखने को नहीं मिला है, शाही दर्वासा अलाव तिल्ली न बनवाया था, इसकी चत देख सकते हैं, चत्वे कापी अच्छी कारी करी की है, यह बहार का है, यह बहार के साइड है, आप यह देख सकते हैं, खुबसूरती से इन्होंने कट वर्क में, काम किया हुआ है पत्थर पर, तो यह सामने एक छोटा सा मजार भी है, बट इन्होंने मैंशन नहीं किया है किसका मजार है, जो आपने राइट साइड पर देखा भी, तो गाइस जैसे जैसे साशक चेंज होते रहे, वैसे वैसे इस जगा को मोडिफाई करवाते रहे, कुतुबदीन के बाद कुतुबदीन का बेटा आया, उसने कुछ चेंज करवाया, जिस तरह से अलावदीन खिल्जी आये, उन्होंने ये शाही दर्वाजा बनवाया, उसी तरह से जैसे जैसे चेंज होते रहे, बाद शालो, उसी तरह से यहाँ पर मोडिफाई करवाते रहे इस एरिये को, और आज की डेट में, जो हम देख रहे हैं, आज की डेट में यहाँ की कंडिशन ये है, ये शाही दर्वाजे का बहार का सीन है, और ये क्या रहसा जार्डन मेंटें किया हुआ, इनोंने पार्व टाइप है, अब देख सकते हैं, खुबसूरत है, यहाँ से कीले नज़र आरही है, क्योंकि रोश्नी सुरज की फ्रेंट में पड़ रही है, तो आप देख सकते में, पत्थरों पे किस तरह से कारी गरी हुए है। थो अब देखिए इन पत्थरों पर किस की हुई है यह जो प्लर खड़े हैं इनके उपर आप देखेगा डिजाइन की इसतना बहत्रीन डिजाइन बनाया हुआ है यह चार तरफ जो प्लर नजर आ रहे हैं सब पर कारी-गरी दिखेगी आपको वजब की कारी-गरी है हुआ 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 Begin झाल झाल तो गाइस यह आईरन पिलर है और इसके बारे में जो लिखा है बहुत बारीक लिखा हुआ है तो आप पड़ गी नहीं पाई है इसके खरीब जाने के लिए मना है तो इसलिए इनोंने पूरा चारो तरफ से एक सर्कल बनाया हुआ है ताकि आप इसको टच नहीं कर सके पहले लोग इसके पास जा सकते थे इसे पकड़ सकते थे चूँ सकते थे नस्दीक से देख सकते थे तो अब अलाउड नहीं है देखिए झालब अलाउड देखिए तो हम देख सकते हैं इन पत्थरों पर किस तरह से इस तरह से बारी की से काम किया गया है है हर पिलर आपको इतना कारी गरी से मिलेगा तो देख सकते हैं इस सोल यहां पर कुछ खबर भीवनि हुए है सेंटर में एक एक और बनी हुई है और एक यह जोड़ा बनी हुए है इसके पास यह आइरन पिलर है यह देखिए इस आइरन पिलर के पास भी व्यवysis छोट्टी से खबर है इसे और एक इस कहले तो पर दागी घंग अजिन रहा एस ठाई है और आप दिखेंगे इसके की कंचे ना रावी दागी आईरन वर टिये असंट पर निग पास रहा और इस आइरन पिलर पे संस्क्रीट में कुछ लिखा हुआ है वारी की से क्योंकि हम उसके करीब नहीं जा सकते इसलिए हम उसे दिखा नहीं सकते सिर्फ में बता सकती हूं आपको तो गाइस यह चत है आप चत पर देख सकते हैं कितनी खुबसूरती से इन्होंने बनाया हुआ है चत को चत आपको आप देख सकते हैं कि इतने खुबसूरती से इसको डिजाइन किया है चुबसूरती हुब सूरच छुपने वाला है अभी इसकी उपर से चाहस गुजर दोवे देखी है ना खूब सूरच तो गाईज अभी में जब सूरच छुप जाएगा तो यहाँ पर लाइटिंग होती है तो लाइटिंग के टाइम पर कुतुब मिनार बहुत ही खुबसूरा लगती है तो मैं उसका भी इंदिजार करूँगी मैं आपको वो भी दिखाना चाहूँगी के नाइट में कुतुब मिनार कैसी लगती है उसका यह सारा कॉरिडॉर जितना भी है वो लाइटिंग में किस तरह से लगता है आप पूरा वीडियो देखिए मैं आपको नाइट का भी व्यू दिखाऊंगी बस सूरज चुपने वाला है कुछ ही देर में लाइट्स ओन हो जाएंगी यह मेरा चोटा सा भांजा मस्ती करता हुआ आप दिखेंगे एक मिनिट अराम से नहीं वेठा है जब से आया है बस भागम भाग भाग फुली एंजॉए इस शीशे लगे हुए नीचे उसके उपर चल रहा है देखो तो गाइस अब देख सकते हैं लाइटे ओन हो चुकी है और यह कुतू मिनार पर लाइटिंग हो रही है तो मैं आपको उपर से कुतू मिनार का विव दिखा रही हूं देखिए इसके चारू तरफ हूं और अजयों आपको मिनार को बाल तो गाइस देखिए सूरत चुप चुप चुका है और लाइट ओन हो चुकी है लाइट में देखिए कुछ तुमिना कितने खुबसूरत लग रही है यह व्यू वाकई बहुत खुबसूरत है अब बहुत खुबसूरत है औिल हो थोजे को अजने केला में करका एल का धुछ कर दो खुछे दोगा दो कि अजा है? तो गाइस आप देख सकते हैं यह नाइट का व्यू है किते खुबसूरा लग रही है मेरे पीछे कुद्व मिनार तो आप नाइट में आकर भी देख सकते हैं बहुत अच्छा व्यू है इसका नाइट में चार तरफ लाइटिंग होती हुई भी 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 लाइटिंग है बहुत ज़्यादा लाइटिंग नहीं है तो गाइस मैंने आपको तक्रीबन सारी कुद्व मिनार घुमा दी है अब यहां पे दिखाने के लिए कुछ और बाकी है नहीं तो मैं अपना व्लोग अब यहीं पे खतम करूंगी लेकिन खतम करने से पहले आपसे कहना चाहूंगी कि अगर आपको यह व्लोग अच्छा लगाए तो आप कमेंड लाइक और शेयर जरूर करें और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं कराए तो गाइस पहले फुर्चत में सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि मेरे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और मैं आपको इसी तरह से इंफोर्मेशन प्रोवाइट करती रहूंगी और तो गाइस फिर मिलता है एक नई विलोग में नई लोकेशन के साथ तब तक के लिए इजाज़ा और बहुत अब खायार रखें अपना और अपनी फैमली का तब तक के लिए बाबाए